उपकुल सभापती जी, मैं बोलने का उसर देने के लिए आपका धन्यवाद करती हूँ मेरे कुछ दो-तीन ही पॉइंट्स हैं जिनको मैं उजागर करना चाहूंगी सबसे पहले तो जो शब्द है पाइरसी, वो बहुत ही एक नेगेटिव शब्द है It's a bad word, क्योंकि उसमें immaturity दिखती है, lack of intelligence दिखता है और ideas की चोरी तो सही लेकिन पूरा का पूरा जो production है, उसी की चोरी का प्रशन उठता है तो किसी भी प्रकार की पाइरसी को बंद करने के लिए ये bill में amendment लाया जा रहा है प्रशन ये भी उठता है, कि जैसे कहा गया, सभी सदस्यों ने कहा जो बोले है मेरे पहले कि आज का जो जमाना है, जिसमें हर एक बच्चे के हाथ में, बच्चे बच्चे के हाथ में मोबाइल फून है, बच्चे बच्चे के पास लैप टॉप है, और पूरा सोशल मीडिया, इंटरनेट सब उनके मुठी में है ऐसी परिस्थिती में कैसे और कहां कहां इसको रोग सकेंगे, ऐसे amendment के द्वारा ये एक प्रशन मेरे मन में उड़ता है और उसका निराकरण भी कहीं यदि मंत्री जी माननी मंत्री जी करें, तो अच्छा होगा एक दूसरा प्रशन मुझे अभी जब बोल रहे थे, डॉक्टर आधा मोहन जी के बहुत सारे morality, religion वगरे के प्रशन ओखते हैं मैं चाहती हूँ कि ऐसे जो शब्द हैं, विचाथ की वर्ड्स, लाइक morality, उसका कोई definition दिया जाए योगि morality शब्द का अर्थ, अलग अलग cultural communities में, अलग अलग धर्मों के अंतरगत, बहुत अलग होता है मुझे ये कहा गया है, scholars के द्वारा, समस्कृत के scholars हैं, भारती धर्मशास्त के scholars हैं कि हमारे याँ morality शब्द का कोई translation ही नहीं है It is being understood in a very different context तो मैं चाहूंगी कि हमारे धर्मशास्तों के अनुसार, हमारी भाशाओं के अनुसार, हमारे traditions, विचारों के अनुसार, अनुरूप इसके यदि translations मिल जाएं हिंदी में, तो बहुत ही सहाय रूप होंगे मैंने बच्पन से कुछ फिल्में देखी, मैं बहुत जादा फिल्म तो नहीं देख पाती हूँ मेरा अपना काम मुझे इतना मस्रूफ रखता है लेकिन मुझे याद है कि जेल रिफॉर्म्स के लिए भी शांताराम की दो बिगहा जमीन अद्भुत फिल्म थी मदर इंडिया जो नारी शक्ती का आज हम बात कर रहे हैं सशक्ती करण उसके लिए उससे बढ़िया फिल्म मैं नहीं सोचती हूँ कि आग तक शायद बनी हो रत्य संगीत हमारी जो कलाएं हैं हमारी धरोहर हैं जीवन तर धरोहर हैं जनक जनक पाइल बाजे और ऐसी कुछ फिल्मे हमारे सामने हैं या थी बच्चों के लिए जागरुती जो फिल्म आई थी आओ बच्चों तुम्हे दिखाए जहां की हिंदुस्तान की इस मिट्टी से तिलक करो ये धरती है बलिदान की तो आज तक ऐसे गाने कानमी गूंचते हैं और ऐसे द्रश्च हमारी आँखों के सामने नाचते हैं लेकिन कल भी मैंने सुना था जो बहस हो रही थी दुपहर में जन जातियों के बारे में ट्राइबल्स मुझे नहीं लगता है कि हमारी ट्राइबल कम्यूनिटीज और इंडिजिनस लोगों के उनके दर्शन में यानि उनको दिखाने में हमारी फिल्में आज तक सक्षम हो रही है या हूई थी शायद इसे लिए भी मुझे लगता है कि हम नहीं समझ पाएं हैं आज तक उन्हें ट्राइबल्स कहते रहे हैं आज तक भी नॉट अंडिस्टूट वाटार दे ट्रडिस्टिंस वाटार दे फेस्टिवल्स वाटार दे माइंसे फिलोसोफी इनका जिस तरीके से निरूपन होता रहा है फिल्मों में वह बहुत ही आपती जनक रहा है उनको हमेशा ऐसी अवस्था में दिखाया जाता है कि जी जी मुझे एक तीस सेकंड ऐसे दिखाया जाता है कि दे आर तो बी यूज़ और थोड़ा विचार हो कि जब आप सर्टिफिकेशन दे रहे हैं या इसकी प्रावधान कर रहे हैं तो ऐसी फिल्म या ऐसी कंटेंट के बारे में भी जागरती रूप से सोचा जाए जागरत रूप से सोचा जाए और ये जो साथ वर्ष, दस वर्ष, तेरा वर्ष, ये अलग अलग जो हैं उसका कोई मुझे मतलब नहीं समझ में आता क्यों कि जैसे मैंने कहा कि सब के पास मुबाइल होते हैं कहां तक आप रोख लगा सकेंगे ये बात सोचने की है बाकी मैं बिल का समर्थन करती हूँ धन्यवाद